जय जवान जय किसान दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel salute to farmer पर। दोस्तों, आज हम आ पहुँचे हैं उत्तर प्रदेश जिला अमरोहा में हरविंदर भाई के पिग फार्म पर। आज हम इनसे जानेंगे इनके छः साल के एक्सपीरियंस के बारे में कि इन्होंने छः साल में क्या खोया और क्या पाया। तो चलिए करते हैं इस वीडियो की शुरुआत। हरविंदर भाई, सबसे पहले हमारे दर्शकों को अपना एक छोटा सा परिचय दीजिए।
किसान भाइयों नमस्कार, मैं हरविंदर सिंह अपना किसान फार्म से, ग्राम नया गांव, जिला अमरोहा, उत्तर प्रदेश से।
हरविंदर भाई, आपने अपने इस Pig Farm की शुरुआत कब करी और कैसे करी और आपको कब सुझाव आया, कैसे सुझाव आया कि आपको इसकी शुरुआत करनी चाहिए?
मैं फिशरी का तो काम कर ही रहा था, मैं सोच रहा था जब इस लाइन में आए हैं, देखो मछली का जो है मीट पर्पज से कर रहे थे तो मीट की मैं कहा इसमें भी होना चाहिए। फिर दिमाग में ऐसा रहता था कि भाई आठ दस बच्चे होते हैं, फिर लोग बोलते थे कि साढ़े तीन महीने में ब्याह लेती है, तो वहाँ पंद्रह सोलह महीने में तीन बार ब्याह लेगी, तो इससे अच्छा प्रोजेक्ट नहीं रहेगा। तो इस सुझाव को देखते हुए मैं इस लाइन में आया।
आपने ये जो अपने Pig Farm के लिए एरिया जो कवर कर रखा है, ये कितना एरिया है?
ये मैंने अस्सी बाई पच्चीस के जो हैं तीन सेट बनाए हुए हैं। सेट मैंने स्टार्टिंग में ही बना लिए थे और ये मैंने छप्पर से बनाए थे, वो इस वजह से कि नेचुरल भी रहे, भी जैसे गर्मी होती है अंदर टेम्परेचर ज़्यादा ना हो और सर्दियों में जो है गर्म रहते हैं, और फिर खर्चा भी कम आया था। अब मैं चेंज कर रहा हूँ, जैसे कि आप देख रहे हो ये लोहा पड़ा है और वेल्डिंग वाले काम कर रहे हैं, तो अब इसके ऊपर से हमारी टीन डालने की भी तैयारी है।
आप बता रहे थे कि जो शुरू में आपने ये नेचुरल रखा था, अपना शेड जो बनाया था, उसमें आपको कुछ नुकसान हो गया था?
ना नुकसान आंधी, जैसे अब आंधी वगैरह आती है उससे इतना टिकाऊ नहीं है जितना मैं समझ रहा था, लेकिन जितने इसके फ़ायदे भी हैं। अब बनाएंगे तो टीन सेट सब जो बनाएंगे इसके ऊपर से डालेंगे हम। और जैसे आपने पहला क्वेश्चन करा था कि आपने कैसे शुरुआत करी, स्टार्टिंग हमने इसकी तीन मादा से करी थी, क्योंकि इसका जो है चैन सिस्टम है, जैसे मार्केटिंग का होता है ना कि भाई बढ़ते चले जाते हैं, तो सेट तो हमने बना लिया पहले कि वो बढ़ते रहे, फिर उसके बाद तो सेल इतने होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं और बहुत ही अच्छा काम है ये।
हरविंदर भाई, जो आप ये अपना एनिमल लाए थे, ये कहाँ से लाए थे?
ये जो एक भाई है उन्होंने कर रखा है, पास के ही हमारे पंद्रह बीस किलोमीटर है हमारे यहाँ से, तो हमसे मछली का बच्चा लेके गए थे, तो उन्हीं के पास से लेके आए थे हम ये।
तो ये आप कितने दिन का लाए थे और ये आपको किस रेट पड़ा था?
ये हमें उस समय जो थी पच्चीस हज़ार की मादा पड़ी थी, अब तो खैर महंगी हो गई हैं, अच्छी ब्रीड थी ये लैंडर्स की, तो वो लेकर आए थे हम। और पंद्रह बीस बच्चे भी लाए थे हम, ताकि जो है जैसे उनके बच्चे आते रहें और फिर जल्दी से ये ग्रो कर जाएँ, तैयार हो जाएँ।
अच्छा, जो आप ये अपनी मादा पच्चीस हज़ार रुपये की लाए थे, इसका वेट के हिसाब से मिलती है या किस हिसाब से मिलती है?
इसे नक के हिसाब से भी देते हैं और किलो में भी चल रहा है अब हर जगह रेट हैं 220 से लेकर ढाई सौ रुपये तक के भी रेट हैं किलो के हिसाब से।
जब आप अपने ये पिग लाए थे, आपने किन बातों का ध्यान रखा था, ये कैसे पता लगाया था कि ये आपका पिग हेल्दी है?
इसमें देखो हेल्दी भी है और भी कई बातों का ध्यान रखना पड़ता है, जैसे हम मादा ले रहे हैं तो ये देखना चाहिए हमें वो कितने बार बीआई हुई है, क्योंकि हम देखेंगे कि भाई बहुत अच्छी है, लंबी तकड़ी है, ज़्यादा वेट की है, अगर उसे ले लेते हैं तो एक मेरे भाई हैं, उन्होंने फार्म स्टार्ट किया था, वो भी नुकसान खा गए थे, मैंने उन्हें बोला भी था लेकिन वो नहीं माने। तो ज़्यादा वेट की लेनी नहीं चाहिए, सवा कुंटल डेढ़ कुंटल की लेनी चाहिए, तो हो ही नहीं सकता कि दो या तीन बार से ज़्यादा भी आई हो, तो इस बात का ज़रूर ध्यान रखें।
और वैक्सीन का क्या प्रोसेस होता है इनका?
देखो इसके बारे में एक कहावत भी है कि बोले लड़के की शादी है तो चाहे उसमें मत जाइयो, लेकिन अगर वैक्सीन का टाइम है तो वैक्सीन ज़रूर करनी है। ये स्वाइन फ्लू का होता है, अभी आपने पीछे देखा Pig Farming में कितने फार्म भी बंद हुए और जितने जो घर पे पालते थे जो लोग उनके मरे हैं, तो उसका यही कारण था कि स्वाइन फ्लू का टीका साल भर में एक बार लगता है, कुछ छः महीने वाली वैक्सीन भी आती है, वो ज़रूर लगाना चाहिए जो तीन महीने से बड़े बच्चे हैं आपके पास।
और मैंने सुना है कि सुअर पालन में इनमें बीमारियाँ बहुत लगती हैं, तो उन बीमारियों से आप कैसे बचाव करते हैं?
देखो लाइव स्टॉक के जितने भी काम है सब ये बीमारी हर चीज़ में है, लेकिन वो ये ध्यान रखना चाहिए अपने बायो सिक्योरिटी का ध्यान रखो। जैसे फार्म के अंदर ऐसे किसी को एंटर मत होने दो, अगर कोई आ रहा है तो आप चूना डाल सकते हो और जो सैनिटाइज हैं उनसे आप टाइम टाइम पे छिड़काव करते रहो।
आपके जो फार्म है, जैसे आपको छः साल हो गए, तो आपको कभी किसी महामारी का सामना करना पड़ा है?
ना महामारी आती है लेकिन हम पहले से सचेत रहते हैं भाई पचास सौ साठ लाख का माल होता है इसमें, तो यही ध्यान रखते हैं कि भाई हर कोई ये चाहेगा कि भाई नुकसान ना हो, तो सारा ध्यान रखते हैं। फिर ऐसा नहीं है कि आपने फार्म स्टार्ट कर दिया, आप विजिट करने ही नहीं आ रहा है, देख ही नहीं रहे, सुबह शाम विजिट जैसे फीड कर रहे हैं, क्यों नहीं खा रहा है, क्या दिक्कत है, उसे बुखार है क्या है, जो छोटी प्रॉब्लम होती है अगर आप ध्यान नहीं करोगे तो फिर वो धीरे धीरे बड़ी होती जाती हैं। तो इसलिए टाइम पे अगर आपने जैसे बुखार है दवाई दोगे या टेम्परेचर बढ़ रहा है और भी खांसी है कुछ है या जैसे लूज मोशन है, अगर टाइम पे दवाई दे रहे हो तो ऐसा नहीं है कि सही हो जाते हैं।
जैसे आपका कोई एनिमल बीमार है तो उसकी पहचान कैसे होती है?
पहचान ऐसी होती है जब आप किसी भी काम में हो, जब ध्यान रखोगे देखोगे भी क्यों सुस्त है, खा नहीं रहा, उठना चलना फिरना, उससे पता लग जाता है।
अच्छा, आप इन्हें फीड में क्या देते हैं?
फीड में हमारा कंपनी का फीड आता है रॉयल ग्रीन का, वो खिलाते हैं हम इन्हें।
जैसे पिग वेस्ट भी खाते हैं तो कुछ वेस्ट भी देते हैं?
देखो ये बहुत अच्छा सवाल पूछा भाई जी ने। वेस्ट जो है नहीं, बीमारी की जड़ में इसे ही मानता हूँ। वेस्ट आ रहा है, कुछ लोग होटल वेस्ट खुलाते हैं, वो कितने आदमियों का झूठा बचा कुचा वो ला रहे हो, कई जगह से आ रहा है, गाड़ी आपकी कई जगह से विजिट होकर आ रही है, तो बीमारी तो आप अपने फार्म के अंदर खुद ला रहे हो।
कंपनी से फ़ीड आता है पैक होकर अच्छा वही खिलाना चाहिए, वेस्ट नहीं खिलाना चाहिए। अगर खिलाना भी रहे हो आप, जैसे गन्ने का मैल वगैरह हो गया, सीज़न का आ रहा हो वो चलो, लेकिन उसके साथ में भी आप जैसे मिनरल मिक्सचर हो गए वो ज़रूर देना चाहिए और कैल्शियम और लीवर की दवाइयाँ देनी चाहिए।
जैसे आपका एनिमल एक दिन में कितना फ़ीड मतलब एक एनिमल एक एनिमल पे कितने रुपए का फ़ीड खर्च हो जाता है एक दिन में?
एक दिन में जैसे एक कुंटल का है, सवा कुंटल का है, उसमें अपने सौ रुपये का खर्चा आता है, सौ से एक सौ दस, एक सौ बीस रुपये।
एक एनिमल पे। अच्छा। हरविंदर भाई, जैसे आपकी फीमेल पिग साल में कितनी बार भी आ जाती है?
ये भी आती है जी साढ़े तीन महीने में, आपको डिपेंड करता है आपकी खिलाई पिलाई अच्छी है तो उसके बाद चालीस दिन के बाद बच्चे हट जाते हैं, फिर दस पंद्रह दिन बाद फिर प्रेगनेंसी हो जाती है उसकी। तो ये मान के चलो आप पंद्रह सोलह महीने में तीन बार ब्याह लेती हैं और बच्चे भी जो है आठ दस बारह चौदह सोलह भी देती हैं, लेकिन जब सारा हम एवरेज निकालते हैं तो एवरेज अगर मोर्टिलिटी ज़्यादा हो जाती है तो आप ध्यान रखते हैं, इसमें मोर्टिलिटी जो होती है बच्चे दबने से होती है, जैसे मादा भारी हो जाती है, जैसे ब्याती है तो चार पाँच दिन ध्यान रखना पड़ता है। तो अभी जैसे हमारी सात आठ की एवरेज आई थी और आगे हम और जैसा नया वो बना रहे हैं, शुरू में साइड बनाते हैं, जैसे गलतियाँ होती हैं, अब साइड से जो है रोलिंग पाइप लगाएँगे नौ इंची नीचे से नौ इंची साइड से, तो जैसे बैठेगी तो बच्चे दबेंगे नहीं, तो हो सकता है कि नौ दस की भी एवरेज आए हमारी।
अच्छा। और आपका जो छः महीने का बच्चा है, वो कितना वेट गेन कर लेता है?
छः महीने का लोग बोलते हैं कि पूरा हो जाता है, लेकिन वो गलत है। अगर आप प्रॉपर फ़ीड भी खिला रहे हो, सारा कुछ ध्यान भी रख रहे हो, तो आप सात महीने मान के चलो स्टार्टिंग से, वो छः साढ़े छः महीने मानो आप एक कुंटल का वेट ले लेता है, दूध से हटने का जो बाद का टाइम होता है।
हरविंदर भाई, हमारे दर्शकों को थोड़ा सा मार्केटिंग के बारे में बताइए कि आप इनकी मार्केटिंग कैसे करते हैं?
मार्केटिंग देखो, आप कोई भी काम है बड़े लेवल पर आप स्टार्ट कर लोगे, फेल जो होते हैं फार्मर इसी वजह से होते हैं कि बड़े लेवल पर स्टार्ट कर लिया और सबसे बड़ी गलती ये कर जाते हैं कि भाई सेड पर पैसा खर्च कर दिया आपने बहुत सारा, एनिमल्स ले आए उन पर खर्चा हो गया, पीछे खाने के लिए नहीं होता। आप ये मान कर चलो एक सूरी की फैमिली स्टार्टिंग से एक साल में एक लाख का खर्चा आता है एक सूरी की फैमिली पे, क्योंकि ब्याह लेती है छः महीने बाद उसके माँ जो बच्चे हैं मादा वो भी दोबारा पेरेंट होकर बच्चे दे देते हैं, तो पीछे के लिए रुपया अपना रोक कर रखना चाहिए, उस हिसाब से करें आप।
आपने कितने बच्चों से शुरुआत करी थी, कितने एनिमल से शुरुआत करी थी और आज आपके पास कितने एनिमल हैं?
जैसा कि मैंने पहले बताया, स्टार्टिंग हमने तीन मादा ली थी, बोर ली थी, वो ली थी, अब इस समय 200 के आसपास हैं और हमारी डेली की सेल है।
डेली की सेल है। तो आपका साल में कितना खर्चा हो जाता है?
साल का लगा लो आप, हम जैसे महीने काम कर रहे हैं, महीने का हमारा दो से ढाई के लाख के बीच में खर्चा आता है
महीने का।
महीने।
और फिर प्रॉफिट कैसे जोड़ते हैं?
प्रॉफिट डेली आता रहता है। अब डेली जैसे मैं लगाता हूँ कि आप डेली का एवरेज मानो तो अपने बीस हज़ार की सेल हो जाती है, क्योंकि इसमें छोटे बच्चे भी हैं, जैसे जो नए फार्मर हैं, फार्म स्टार्ट करते हैं, वो बच्चे भी लेके जाते हैं, मादा भी जाती हैं।
हरविंदर भाई, जैसे हमारे किसान भाई, हमारा कोई छोटा किसान भाई या मेरे जैसा कोई युवा, आजकल हर युवा के मन में कुछ नया करने की आस है।
जी।
अगर कोई अपना पिग फार्म शुरू करना चाहता है आपको देख के, तो उसे आप क्या सुझाव देते हैं?
देखो, जो किसान भाई अगर स्टार्टिंग करना चाहते हैं, सबसे पहले तो कई सारे फार्म विजिट करें, देखें, उनके अनुभव लें, और आप कई ट्रेनिंग संस्थान हैं, वहाँ से आप ट्रेनिंग भी ले सकते हो, उसके बाद ही स्टार्ट करें।
हरविंदर भाई, जैसे आपको काफ़ी टाइम हो गया है, तो इतने टाइम पीरियड में आपने हर उतार उतार चढ़ाव देखा होगा, तो थोड़ी सी उस बारे में बताइए हमारे दर्शकों को।
उतार चढ़ाव ये रहता है, स्टार्टिंग में हमने इतना ध्यान नहीं रख पाते थे कि भाई क्या बीमार है, दवाइयों की नॉलेज नहीं थी, पता नहीं था। अब हमारे जो हैं कई डॉक्टर हैं, बड़े लोग हैं, या जो और फार्म वाले किसान भाई हैं, साथी हैं, वो साथ में रहते हैं, तुरंत अपना सलाह हो जाती है क्या है, अब ऐसी कोई दिक्कत आती ही नहीं। पीछे से मानता हूँ आप कोई भी स्टार्ट कर रहे हो, आपके पीछे कोई बड़ा भाई या कोई फार्म वाला गाइडेंस आपके हाथ होना चाहिए, आपको कोई प्रॉब्लम आती है तो आपको बताएं और उसका सॉल्यूशन हो जाए।
जैसे कोई नया किसान भाई आपसे इंस्पायर होके ये काम शुरू करना चाहता है, अगर कोई आपके फार्म पर विजिट करना चाहता है तो आप उसे अलाउ करेंगे?
हाँ जी, अलाउ कर देते हैं, जो भाई सीखना चाहता है आगे सीख सकता है, अपना काम स्टार्ट कर सकता है। और हम कोई फ़ीस भी नहीं है हमारी ट्रेनिंग की, जो भी हमें जितना भी एक्सपीरियंस है, नॉलेज है, वो हम बताते हैं। और हमारा छोटा सा यूट्यूब चैनल भी है अपना किसान फार्म, अगर आप बारीकी से जानकारी चाहते हैं तो वहाँ पे भी आपको कई सारी वीडियो मिल जाएंगी।
हरविंदर भाई, हमारे किसान भाइयों को कोई एक लास्ट मैसेज क्या देना चाहेंगे?
देखो भाई, मैसेज मैं देना चाहूँगा, कुछ लोगों ने ऐसा हवा बना रखा, डर बना रखा, बोले ये कच्चे काम है, कोई भी है, जैसे आपने पहली वीडियो देखी फिशरी पिगरी के कई सारे प्रोजेक्ट हैं हमारे, ऐसा कुछ नहीं है। हम लोग किसान हैं, गाय भैंस पालते आ रहे हैं, वो भी मर जाती है, वो लाखों में होती है, इनमें से अगर कोई मरती है तो इतने रुपए की तो नहीं होती। तो ऐसा नहीं है कि लाइव स्टॉक गलत काम है, आप करो, सावधानी से करो, ध्यानपूर्वक करो, सीख कर करो, कुछ अलग करो, हट कर करो, अपना नाम करो।
दोस्तों, हरविंदर भाई का भी एक YouTube चैनल है, हम उसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दे देंगे। अगर आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए पिग फार्म के बारे में, फिश फार्म के बारे में, तो आप उनका चैनल विजिट कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारी अगली किसी वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। Salute to farmer.